दोस्तों क्या आप जानते हैं इस दुनिया में एक ऐसा देश है जहां पुरुषों को महिलाओं की गुलामी करनी पड़ती है यह एक मेट्रिया की माइक्रोनेशन है जिसका नाम है अदर वर्ल्ड इंडम इस देश की राजदानी है ब्लैक सिटी यह एक वुमनिया एंपायर है यहां का शासन पेट्रिसिया नाम की एक राणी चलाती है इस देश में हर महिला के पास कम से कम एक पुरुष गुलाम जरूर होता है महिला इस देश की मूलनी वासी है और यह भी सच है कि पुरुषों को यहां जानवरों से भी बत्तर इस्तेमाल किया जाता है और उन्हें टॉर्चर करने के लिए टॉर्चर चिंबर भी है यहां पुरुषों को नागरीकता नहीं दी जाती जिस पर रानी बैठती है अगर किसी गुलाम को शराब पीनी हो तो शराब को पहले मालकीन के पैरों पर डाला जाता है और उसके बाद ही कोई उसे पी सकता है दोस्तों सरहदों को लेकर पडोसी देशों के बेच अकसर तनातनी देखी जा सकती है और इसके सुरक्षा पर करोडों रुपे खर्ज भी किये जाते हैं लेकिन कि आपको पता है यूरोप में एक सरहद ऐसी भी है जो लोगों के घरों के बीचों बीच से होकर बुजरती है जहां लोग एक देश में नास्ता बनाते हैं और दूसरे देश में जाकर उसे खा सकते हैं जहां नीद में करवट लेते ही देश बदल जाता है दोस्तों ये बॉर्डर बारले शहर में है 1830 में नेदरलैंड और बेल्जियम के बीच जब बारले शहर का बटवारा हुआ तब बारले शहर का कुछ हिस्सा नीदरलैंड के हिस्से में गया जिसे बारले नासायू के नाम से जाना जाता है और कुछ हिस्सा बेलजियम को मिला जिसे बारले हेर्टो कहा जाता है सफेट क्रॉस बना कर चिन्नित ये सीमा रेखा कई लोगों के घरों के भीतर से होकर गुजरती है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इस शहर में हर चीज दो है इस शहर के नाम दो है यहाँ दो नगर पालिकाएं हैं और दो डागगर है लेकिन इन सब को कंट्रोल करने के लिए एक ही कमेटी है